मैंने अल जमाल में टोटल इन्वेस्टमेंट की थी अराउंड 45 प्लस। फ़हीम साहब वो एक्स अमीरात ग्रुप के मेंबर रह चुके हैं, basis on that and plus वो आर्मी से थे।
आर्मी का बैकग्राउंड जब हो के एक वहाँ का जो सीईओ है that is a retired colonel, तो।
वालदा मेरी मतलब बेवा है और उनकी आई साइट इशू है, तो वाइल बीइंग इन यूनिवर्सिटी मुझे था कि मुझे एक ऐसी अमाउंट मिल जाए जिससे मेरे फ़राइज़ जो घर के हैं वो पूरे हो जाएं और मैं तब तक इस्टेब्लिश हो जाऊंगी। और कि जिन्होंने ये स्कैम किया है उनकी अब और स्कीम्स मुल्तान के अंदर चल रही हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान Tahir Naseer. नाज़रीन जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्राडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन आप सोच रहे होंगे कि आज इस ओपन एयर में मैं क्यों खड़ा हूँ, तो आपको मालूम है कि प्रॉपर्टी के नाम के ऊपर पाकिस्तान में स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कितना लूटा जा रहा है। अब पहले रेंट होता था, अब उसकी थोड़ी सी मॉडिफिकेशन कर दी गई है और उसको अप्रिसिएट। लेकिन आप ख़ुद सोचें, एक ज़मीन का टुकड़ा जहाँ पे अभी कंस्ट्रक्शन हुई नहीं और वो आपको माहाना रेंट एप्रिसिएशन कैसे देंगे। बेसिकली वो लोग भी एक पोंजी स्कीम की समझ लें कि वो स्टेज है, इसको आप आखिरी स्टेज कह दें, सेकंड स्टेज कह लें कि एक ज़मीन के टुकड़े के ऊपर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं और कहा जाता है जी कि आपको माहाना दो परसेंट एप्रिसिएशन दिया जाएगा। एक दो माह, तीन माह, छः माह आपको आपके पैसों में से ही वो रिफ़ंड करते हैं और जो लालच और हवस के पुजारी हैं वो खुश हो जाते हैं कि यार पैसे मिलना शुरू हो चुका है। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। रिसेंटली आपको मालूम है कि ट्रिपल ए एसोसिएट्स वालों ने स्कैम किया, स्क्वेयर नाइन ने स्कैम किया, दीगर अलहयात ग्रुप हो गया, दीगर कितनी कंपनीज में आपको गिनाऊँ कि जो पाकिस्तानी अवाम के साथ फ्रॉड कर चुके हैं। लेकिन हमारे इदारे ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे हैं। अमेंडमेंट लेके आए नैब की, उन्होंने कहा जी पचास करोड़ से ज़ायद का अगर फ्रॉड होगा तो नैब हरकत में आएगी। पचास करोड़ से क्या, यहाँ पे अरबों रुपए के भी स्कैम हुए हैं, लेकिन नैब टस से मस नहीं। उसकी बुनियादी वजह कि जो कहते हैं कि ऊँट रखते हैं वो अपने दरवाज़े ऊंचे रखते हैं, जो इस तरह का फ्रॉड करते हैं तो उनके लिंक्स भी इसी तरह के होते हैं। अभी रिसेंटली एक जमाल ग्रुप ने स्कैम किया और तकरीबन कोई एक से डेढ़ अरब रुपए का स्कैम है, इससे भी ज़्यादा हो सकता है, लेकिन अभी तक जो इफेक्टिव आए हैं, आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। इस वक्त मेरे साथ कुछ मुतासरीन मौजूद हैं। अब कुछ ख़वातीन हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी हैं, लेकिन वो उनकी एक ख्वाहिश थी कि शायद उनको महाना रेंट मिले, उनको महाना रेंट तो नहीं मिला, उनके साथ फ़्रॉड ज़रूर हुआ है। ये खातून एक खड़ी है, इनसे जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम क्या है और आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, कहाँ से हैं आप और कितना कुछ आपके साथ फ़्रॉड हुआ? और फ़्रॉड करने वाले स्पेशली नाम बताइएगा कि जिन लोगों ने, क्योंकि यहाँ पे नाज़रीन आपको एक बात बता दें, अभी जो है I S M R group of companies ने जो फ्रॉड किया वो मौसूफ़ अपने साथ मेजर लिखते थे, लेकिन उनको लेटर ऑफ thanks दिया गया था। फोर्सेस का नाम बदनाम हो रहा है और जो जमाल ग्रुप वाले हैं उनका भी ताल्लुक फोर्सेस से ही है। अब ख़ातून की ज़ुबानी सुने कि फ़्रॉड कैसे हुआ, कितने माह इनको रेंट मिला, कितने माह अप्रिसिएशन के नाम पर बेवकूफ़ बनाया जाता रहा और अब क्या सूरत हाल है।
Uh, मेरा नाम तैयबा है और मैं बेसिकली दुबई में रहती हूँ। ग्यारह साल से मैं दुबई में ही हूँ और मैं टैक्स पेयर भी हूँ पाकिस्तान में। uh, मैंने अल जमाल में टोटल इन्वेस्टमेंट की थी around forty five plus forty five lakhs plus, जिसमें से उन्होंने एक मुझे बोला था कि अप्रिसिएशन है, लाइक जिसका मुझे सिक्स मंथ के बाद, क्योंकि मैंने सिर्फ सिक्स मंथ का टेन्योर ही चूज़ किया because I was a bit shady. Mister जो uh, हैं फ़हीम साहब, वो एक्स अमीरात ग्रुप के मेंबर रह चुके हैं। Basis on that and plus वो आर्मी से थे एंड उनकी जो भी पिछली हिस्ट्री को देखते हुए मुझे लगा कि शायद इनके कुछ असूल हैं, प्रिंसिपल्स हैं, प्लस कुछ लोगों ने पहले से उनसे उनके साथ काम किया हुआ था और मेरी अमारात में भी इन्वेस्टमेंट्स थी। बेसिस ऑन that मैंने इन्वेस्टमेंट कर दी और क्योंकि उनके प्लॉट्स थे हाजिर सर्विस, जिसमें जिसमें मोस्टली लोगों का ये होता है कि हाँ ठीक है प्लॉट्स है तो कंस्ट्रक्शन हो जाएगी जैसे ही पैसे कंप्लीट होंगे। उस चक्कर में मैंने भी इन्वेस्टमेंट कर दी, रेंट की लालच से नहीं की, जस्ट के चलो ठीक है नो प्रॉब्लम, हम बाहर रह रहे हैं, कुछ हो जाता है तो अपनी कंट्री में ही जाना है, उसके लिए हमने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर दी और मुझे सिर्फ दो महीने का रेंट मिला है which is like forty forty thousand और फोर्टी एट थाउजेंड। उसके बाद कोई नहीं, कंपनी छः आठ महीनों में ही डूब गई।
अच्छा, नहीं आपको कभी आपके जहन में ये बात नहीं है कि यार एक ज़मीन का टुकड़ा है, वहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट कर रही हैं और आपको महाना रेंट के नाम पर बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, इस मुतल्लिक आपने सोचा नहीं था कि यार हो सकता है कि स्कैम हो? ऑलरेडी पाकिस्तान में कितने पास में आप जाएँ कितने बड़े बड़े स्कैम्स हुए हैं।
ऑनेस्टली मैंने इतना नहीं सोचा कि मेरे साथ स्कैम हो सकता है, क्योंकि इस तरह के मॉडल्स पे कुछ कंपनी सक्सेसफुली काम भी कर रही हैं। बहुत सारी कंपनीज हैं जो दे भी रही हैं कस्टमर्स को, अच्छा अकोमोडेट भी कर रही हैं। तो इनके जो है तीन प्लॉट इन्होंने बाय कर लेते हैं, जिसमें से सी वन डॉट और एक और भी प्लॉट था उनका। उस हिसाब से अगर हम देखा जाए तो उनके बहुत कंस्ट्रक्शन के प्लान थे कि हम फ़ौरन से कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करेंगे, तो इतना ज़्यादा दिमाग उस साइड पे गया नहीं, तो हमने दे दी इन्वेस्टमेंट।
नाज़रीन, ये तो 45 लाख रुपए डुबो के बैठी हैं, सिर्फ एक दफ़ा इनको रेंट या अप्रिसिएशन मिला। एक और मौसूफ़ खड़े हुए हैं, इनसे भी जानते हैं। जी माशाल्लाह, आप तो पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान में ही रहते ही होंगे, तो क्या आपके माइंड में नहीं आया कि यार कोई रिसर्च कर ली जाए, मैं इन्वेस्टमेंट करने जा रहा हूँ, मेरा पैसा सेव होगा? क्योंकि हर शहरी की ख्वाहिश तो ये होती है कि यार उसको सर छुपाने के लिए जगह मिले, कि उसको मकान मिल जाए, फ़्लैट मिल जाए। लेकिन आपके साथ जो स्कैम हुआ वो कितना बड़ा स्कैम हुआ, और थोड़ी सी जो नाजरीन हैं उनको बताएं कि नौसरबाज कैसे चिकनी चुपड़ी बातों में इंसान को लेके नौसरबाजी करते हैं।
जी, थैंक यू सो मच.
ताहिर भाई, बात यह है कि कुछ बेसिक चीज़ें होती हैं जो कि इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप देखते हैं। पहली चीज़ आप ये देखते हैं कि क्या कंपनी एस के साथ रजिस्टर्ड है, उसका tax N T N number generated है, उसका जो है क्या ग्राउंड पे ज़मीन मौजूद है जिसको वो सेल कर रहे हैं, जिसके ऊपर वो प्लाजा खड़ा करने की बात कर रहे हैं, उसमें आपको यूनिट एलोकेट करेंगे। एंड नंबर फोर आप ये देखते हैं कि उसकी जो एम्प्लॉयज़ हैं, सेटलमेंट कहाँ पे हुई है, किस बेस पे, और आर्मी का बैकग्राउंड जब हो के एक वहाँ का जो सीईओ है that is a retired colonel, तो एक इमेज आपका वैसे ही ठीक हो जाता है कि यार ये लोग तो फ्रॉड करके भागेंगे नहीं आपके साथ, ये स्कैम शायद नहीं हो सकता। तो अकली तकाजे आपके जो होते हैं वो यही चार पाँच चीज़ें होती हैं। स्टाम्प पेपर भी होना चाहिए, फिर सेल रसीद भी मिल गई, कंपनी रजिस्टर्ड है, सारा कुछ एज़ पर प्लान होता है। आप कहते हैं कि ठीक है, एक सेफ इन्वेस्टमेंट होगी यहाँ पे। तो सबसे पहली बात है कि एक तो बंदे की अपनी क्रेडिबिलिटी होती है, जो कि इनका पास्ट ट्रैक हमें नज़र करा रहा था कि एजेंसी 21 से सारे एम्प्लॉयज़ आए हुए थे, कुछ इमारात में थे, तो उनकी एक क्रेडिबिलिटी थी जिसकी बेसिस पे हमने और जो डॉक्यूमेंटेशन थी वो चीज़ें दे के उनके साथ इन्वेस्टमेंट कर दी। अब इन्होंने जो 1.8 बिलियन है, ये आपने एक अरब बोला लेकिन ये दो अरब है तकरीबन जो उन्होंने अभी स्कैम किया, ये सिर्फ प्रिंसिपल अमाउंट है। सिर्फ कुछ ही महीनों के जो उन्होंने रेंट्स दिए, उसके बाद कंपनी के हालात इस तरह से हो गए कि कुछ ये वर्ल्ड टूर लगा रहे हैं, कुछ इन्होंने जी दुबई के ट्रिप्स लगा रहे हैं, वी एट इन्होंने ले लिए हैं, कुछ गाड़ियाँ ऐसी भी निकली हैं अभी जब हम देख रहे हैं कि वो नामालूम अफराद के नाम पे ऑफिस बंद कर दिए हैं, घरों में ये है नहीं।
कहीं ये नामालूम अफराद वो तो नहीं है जो जिनका ताल्लुक महकमा ज़राअत से है?
अब ये हमें भी नहीं पता चला, उन्होंने खुद ये एफ आई आर दी है जो सी ई ओ हैं Faheem Babar अपने दूसरे डायरेक्टर्स के ख़िलाफ़ के ये गाड़ियाँ इन्होंने ली थी और ये किसी नामालूम अफराद के नाम पर रजिस्टर्ड थी। अब who knows कि ये वो खलाई मखलूक की बात कर रहे थे या फिर इनके अपने ही किसी बंदों के नाम पर रजिस्टर्ड थी।
आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी थी और कितना माह आपको रेंट दिया गया? और अब जब कंपनी स्कैम कर चुकी, ज़ाहिर बात है ये लोग बाअसर होते हैं, जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि जो ऊँट रखते हैं दरवाजे भी ऊंचे रखते हैं, तो इनसे कोई डिबेट हुई, कोई टेबल टॉक हुई, वो पैसे वापस करने के लिए राज़ी हैं या आपको सिर्फ गोलियां कराई जा रहे हैं?
तीन चार सवाल पूछ लिया आपने। एक तो ये कि ऊँट तो बड़े हैं, वो तो आपने कहा कि ऊँट बड़े हैं तो दरवाज़े इनके वाकई बहुत बड़े होते हैं। इनिशियली ये आपको बुलाते हैं सेटलमेंट के लिए कि हम कुछ ना कुछ सोल्यूशन सोचते हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि कंपनी के एसेट्स इतने नहीं रहे, लाइबिलिटीज़ ऊपर चली गई हैं, बाय बैक अप्लाई कर ली हैं, अब कंपनी लिक्विडेट होनी चाहिए। वी आर थिंकिंग कि हम S E C P winding up जाके अप्लाई कर दें हाई कोर्ट के अंदर। उन्होंने हमें ये झांसा दे दिया कि अब तो अगर हम वाइंडिंग अप में जाएंगे तो बिल्कुल ही गेम ख़राब हो जाएगी। हमने कहा नहीं, कोई सेटलमेंट सोच लें। उन्होंने कहा हम कंपनी सोच रहे हैं। उन्होंने अल हयात को बुला लिया, ऑन बोर्ड कर लिया, वो उससे बड़े नौसरबाज थे। अल हयात के साथ बात करने लगे, एक महीना और वेट कर लें, दो महीने वेट कर लें, तीन महीने, इस तरह करते करते फिर एक और आया अब्दुल्ला सिटी के साथ हम प्रपोजल कर रहे हैं, वो अमेरिकन यूएस इन्वेस्टर एक आ रहा है, वो प्लाजा खड़ा कर रहा है। वेट करते करते एक स्टेज आती है कि बंदा कहता है कि यार इन्होंने कुछ भी नहीं करना। उन्होंने फिर जाके ऑन टॉप हाई कोर्ट में जाके अप्लाई कर भी दिया, हाई कोर्ट में जाके वाइंडिंग अप अप्लाई कर दी। एक शील्ड उन्होंने अपने ऊपर ले ली कि अब जो है जो मर्जी कर लो, क्योंकि वो वाइंडिंग अप जब अप्लाई करते हैं उसमें आप कहते हैं कि ये एफ I Rs मेरे खिलाफ ही हुई हैं, इन पर एक्शन ना लिया जाए, ये तो कंपनी एक नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में अपनी लाइबिलिटीज़ नहीं पे कर पा रही है। इसके बाद फिर हमने क्या किया कि हमारे पास फिर एक ही डोर था कि हम करें, क्योंकि एप्लीकेशंस बीस तीस दी, कोई उसके ऊपर एक्शन नहीं हुआ। वही बात है कि दरवाजे बड़े थे, उन्होंने कहा कि भाई ये तो हम फिर डीआईजी ऑफिस चले गए, क्या क्या पता वहाँ पे हम कंप्लेन कराएं, वहाँ पे कोई एक्शन हो जाए, लेकिन वहाँ पे भी नहीं हुआ। फिर the only way out was NAB का कुछ सुन रखा था कि यार वहाँ पे आप एप्लीकेशन दें, फिर पता चला कि वहाँ पे भी सौ से ज़्यादा एप्लीकेशन होनी चाहिए, फिर पता चला कि नहीं पचास करोड़ से भी ऊपर होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हमने कंप्लीट कर ली हुई हैं। डेढ़ सौ से ऊपर भी चला गया, पचास करोड़ से ऊपर भी चला गया, सारा थ्रेशोल्ड सारे अचीव हो चुके हैं। फिर वो स्लोली एंड स्टडीली मूव तो कर रहे हैं, लेकिन we want कि अब उनको ये ना हो कि इतनी देर में कहीं भाग ही जाएँ, गायब हो जाएँ, क्योंकि इस वक्त जो उनके रजिस्टर्ड एड्रेस हैं उस पर भी नहीं है, वो ऑफिस क्लोज हो चुके हैं, मोबाइल उनके फ़ोन बंद होते हैं। टेबल टॉक इनिशियल उन्होंने बहुत की, बुलाते थे, हाँ जी हम तो आप पुलिस थाने कहेंगे हम वहाँ जाएंगे, आप नैब कहेंगे नैब आ जाएंगे, कोर्ट कहेंगे हम कोर्ट में आ जाएंगे, लेकिन they came nowhere.
नाज़रीन, ये आपने एक कहानी सुनी। अभी एक और ख़ातून है, उनसे भी जानते हैं। आप नाम बताइएगा, आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी थी और लास्ट टाइम आपकी कोई उनसे टेबल टॉक हुई, जो भी Faheem Babar है या जो भी एक्स वाई ज़ी है?
आ, मेरी जो है इन्वेस्टमेंट थी तकरीबन साठ लाख की और आ, मेरे वालिद साहब के फ़ौत होने के बाद जो भी हम बाहर से आए थे जमा पूंजी उनकी थी वो मैंने यहाँ डाली because I have no siblings. तो वालदा मेरी आ, मतलब बेवा है और उनकी आई साइट इशू है, तो वाइल बीइंग इन यूनिवर्सिटी मुझे था कि मुझे एक ऐसी अमाउंट मिल जाए जिससे मेरे फ़राइज़ जो घर के हैं वो पूरे हो जाएँ और मैं तब तक इस्टेब्लिश हो जाऊँगी और ये हो जाएगा। तो मैंने लास्ट ईयर करवाई थी और मुझे फोर मंथ्स का जो है इनसे इंटरेस्ट मिला था, उसके बाद से there was nothing. और यही बात होती है कि अक्सर औक़ात इसी तरीके से झांसा दिया जाता है इस तरह की स्कीम्स में हमें कि आपका एक मंथली जो है तरीके से इस तरीके से चल जाएगा, आप आगे इस तरीके से आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाएंगे और वो सब, और उस लालच में आके जिसका unfortunately I was a part of it as well, आप चीज़ें चेक करना उस तरीके से शायद चूक जाता है या अवेयरनेस हमारे मुल्क में इतनी नहीं है कि हम इन चीज़ों को पहचान सकें और इन चीज़ों से बच सकें। तो ये जब हुआ तो तब से लेके अभी तक तकरीबन साल से ऊपर हो गया। तो we are trying to get in touch with them. अब बीइंग अ फीमेल मैंने बहुत बेइज़्ज़ती भी बर्दाश्त की है from Al Hayat as well as from Al Jamal, to the point के मैंने ये भी सुना हुआ है इनसे मतलब you know गाली गलोच कह लें, नहीं देते क्या कर लेंगी, NAB is not going to do anything, uh, police is not going to do anything, and that is true because मैं डीआईजी ऑफिस तक जा चुकी हूँ, मैं काफ़ी जगहों पे जा चुकी हूँ, लेकिन I do not सी कि इस तरह के इश्यूज़ के ऊपर कोई भी हुकूमत से या किसी भी इदारे से इस तरह का स्टेप इन हो कि एक मिसाल कायम हो और इस तरह के लोग जो हैं दोबारा इस तरह के कुछ सोचने से डरें। Because the thing is कि जिन्होंने ये स्कैम किया है उनकी अब और स्कीम्स मुल्तान के अंदर चल रही हैं। उन्होंने यहाँ से पैसा निकाला है कर्नल बाबर ने, एंड मुल्तान में सोसाइटी है जो वो बिल्ड कर रहे हैं। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा लें कि इस तरह के लोगों का कितना एक डिटाई कह लें कि एक तो आपके साथ तो फ्रॉड कर रहे हैं, अब वो जगह बदल के कहीं और किसी और शहर में जाके और लोगों के साथ कर रहे हैं।
अच्छा, आप देखने वालों को क्या पैगाम देंगी कि जो इस तरह की आती हैं, जो आपको महाना रेंट एप्रिसिएशन के नाम पर आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, क्या इसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए?
इसमें कतअन नहीं करनी चाहिए और ख़ास तौर पे आपको कोई जितने मर्ज़ी इमोशनली, हमारी कौम ना थोड़ी स्पेशली जो इस तरह के मेरे जैसे लोग होते हैं वो इमोशनली भी बड़ा सोचते हैं। आपको आके कहा जाता है कि बेटा तुम्हारे बाप की जगह मैं हूँ, कुछ नहीं होगा तो मैं पर्सनली दे दूँगा। पर्सनली क्या मैं कहती हूँ <laughs> उनके रिश्तेदार कंबाइन हो के भी आपको कुछ नहीं मिलना इनमें। तो मेरा मशवरा यही है कि आप थोड़ा खाएं, जैसा भी खाएं अपने पास रख के ही खाएं उस चीज़ को। और इसको लालच तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन आप जो बेहतरी सोच रहे हैं, अगर आप अपने दम पे अपनी बेहतरी सोच रहे हैं ख़ुद से कुछ भी इन्वेस्ट या कहीं बिज़नेस करके, तो वो करें, ना कि किसी और के दम पे आप अपने लिए बेहतरी सोचें, बिकॉज़ आजकल के ज़माने में ऐसा कुछ नहीं होता।
जी नाज़रीन, ये आपने गुफ्तगू सुनी। अब इशू ये है कि अगर आइनी तरमीम लाई जा सकती है, रात की तारीखी में दस्तख़त करवाए जा सकते हैं, तो ऐसा मैकेनिज़्म क्यों नहीं बनाया जा सकता कि जो नौसरबाज जिनको खुली छूट दी गई है उनके ख़िलाफ़ भी ये इदारे हरकत में आएँ। बात फिर वहीं पे आके रुकती है कि जब तक लालची ज़िंदा है, ठगबाज नौसरबाज कभी भूखा नहीं मरेगा। कंपनीज़ एक्ट की हम बात करते हैं, बताया जाता है जी ये company Security Exchange Commission of Pakistan में रजिस्टर्ड है, लेकिन Security Exchange Commission of Pakistan का कंपनीज़ एक्ट ये कहता है कि कोई भी कंपनी अगर वो एस ई सी पी में रजिस्टर्ड है तो उसका ये मतलब नहीं कि वो क्राउड फंडिंग करेगी। यहाँ पे सिर्फ ज़मीन का टुकड़ा, एक एम ओ यू साइन किया जाता है और उसके बाद अरबों रुपये उठा लिए जाते हैं और हमारे इदारे ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे होते हैं। ना तो वो हरकत में आते हैं, अगर हरकत में आते भी हैं तो वो केस इतना वीक बनाते हैं, प्रोसिक्यूशन ऐसी वीक करते हैं कि वो जो मुलजिम होता है उसको अदालत एक्विटल कर देती है। और उसके बाद होता क्या है कि जो इस तरह के लोग होते हैं जो इन नौसरबाज़ों की झांसों में फंसते हैं, वो सारी ज़िंदगी इस आस उम्मीद पर जी रहे होते हैं कि शायद उनकी हलाल की कमाई तो उनको वापस मिल जाए, लेकिन ये नामुमकिन सी बात है। तो खुदारा किसी भी कंपनी में, किसी भी ट्रेडिंग ऐप में आप इन्वेस्टमेंट मत करें, आपका सरमाया डूब जाएगा। अगले प्रोग्राम तक अपने मेज़बान Tahir Naseer को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।